ये है दुनिया की सबसे सस्ती Electric cycle motor और इसको हमने खुद नहीं बनाया है और आप भी इसको घर पे बना सकते हो इस वाले वीडियो को देखने के बाद। ये बहुत ज्यादा पावरफुल है। देखते हैं इसको मैंने कैसे बनाया है। वीडियो को पूरा देखना क्योंकि काफी ज्यादा मजा आने वाला है, कुछ सीखने के लिए मिलेगा आप सभी को। तो चालू करते फटाफट से वीडियो को। तो चलो भाइयों काम चालू करते हैं। मेरे पास है यहाँ पर बाइक की खराब सेल्फ स्टार्ट मोटर और भाइयों ये मुझे बाइक रिपेयरिंग की शॉप से मिली है अस्सी रुपये के अंदर, क्योंकि ये ख़राब हो चुकी है तो उनके किसी काम की नहीं है, तो मैंने अस्सी रुपये में परचेस कर ली है। और भाइयों अब यहाँ पर क्या करेंगे, इससे हम बनाएंगे Electric cycle की मोटर जो कि काफ़ी पावरफुल होने वाली है। तो फटाफट से अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पर इसके अंदर थोड़ी मॉडिफिकेशन करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर चार स्क्रू दिए गए हैं, तो ये हम सबसे पहले खोल देंगे। और जब तक मैं इनको खोलता हूँ आपको क्या करना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे मैं Electric cycle भी बनाकर दिखाने वाला हूँ आप सभी को, तो वो वीडियो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके पास। फाइनली गाइस यहाँ पर मैंने इसको ओपन किया है और ओपन करने के बाद ये ख़राब क्यों हुई है उसका रीज़न मुझे पता लगा कि ये जल गई है और अंदर देख सकते हो बॉडी पूरी काली काली हो रही है। तो ये जो आर्मेचर है ना भाइयों, ये आर्मेचर ख़राब हो चुका है, मतलब जल चुका है इसके अंदर। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे भाइयों, इस आर्मेचर को हम यहाँ पर हटा देंगे और इस बॉडी को भी हटा देंगे। और ये गियर बॉक्स दिख रहा है भाइयों, ये गियर बॉक्स हमारे काफ़ी ज़्यादा काम का है। इसके अंदर एक बड़ा सा मेटल का गियर लगा हुआ है और यहाँ पर देख सकते हो छोटा जो गियर है ये हमारे आर्मेचर के अंदर लगा हुआ है। तो ये जब छोटा गियर चलता है ना तो ये बड़ा गियर क्या करता है, स्पीड कम करके टॉर्क को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, जिससे हमारी जो बाइक है वो एक स्टार्ट में ही चालू हो जाती है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इस आर्मेचर के आगे साइड में जो गियर लगा हुआ है इस गियर को कट कर देंगे। तो फाइनली गाइज यहाँ पर मैंने इसको कट कर दिया है और आप देख सकते हो कि इस आर्मेचर से हमने गियर को निकाल लिया है बाहर की साइड में। अब भाई यहाँ पर हमें क्या करना होगा, अब लेना होगा हमें एक सेवन सौ DC motor. और भाई ये जो मोटर होती है बारह वोल्ट से चौबीस वोल्ट तक ऑपरेट होती है और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस मोटर के सामने की साइड में इस गियर को फिट कर रहा होगा। तो इसके लिए यहाँ पर एक होल करना होगा, जो भाई हमें घर पे बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि घर पे किया है तो ये जो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। आपको जाना है लेथ मशीन की शॉप पर और लेथ मशीन वाले के यहाँ पर जाकर आपको इसके अंदर से एक होल करवाना होगा। और साइड में मैंने एक होल और करवाया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसके अंदर मैं नट बोल्ट लगा रहा हूँ। एंड इसके अंदर हम एक स्क्रू लगा देंगे जो कि हमारे शाफ्ट को अच्छे से टाइट कर देगा। फाइनली गाइस यहाँ पर मैं इस शाफ्ट को ऊपर की साइड में लगाऊंगा और अच्छे से ठोक दूंगा। और यहाँ पर जो मैंने होल किया है वो फाइव एम एम का होल करवाना है आपको, क्योंकि हमारी सेवन सेवन DC motor की जो शाफ्ट होती है वो फाइव एम एम की होती है। अब हमारा जो स्क्रू है वो एक्स्ट्रा निकला हुआ है, इसको यहाँ पर कट कर देंगे हम। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर कट कर दिया है और कट करने के बाद में थोड़ा इसको घिस दिया है ताकि ये जो स्मूथ हो जाए बिल्कुल।
और यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे से टाइट भी हो चुका है। अब हमारा जो गियर बॉक्स है, इस गियर बॉक्स के पीछे वाला जो पार्ट है इसको हम पकड़ेंगे और यहाँ पर जो देख सकते हो कार्बन ब्रश लगा हुआ है, इस कार्बन ब्रश को हमें निकालना होगा क्योंकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो फाइनली गाइस यहाँ पर एक तो मैंने निकाल दिया है, दूसरे वाले को मैं कट करके निकाल दूंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक और यहाँ पर पॉइंट लगा हुआ है, इसको भी ठोक कर निकाल देंगे, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। फाइनली यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पार्ट्स है मैंने निकाल दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो ब्लैक कलर का पार्ट है प्लास्टिक का, इसको नहीं निकालना आपको, क्योंकि ये जो है हमारी मोटर को सपोर्ट करेगा दोनों तरफ से। और गाइज यहाँ पर इस मोटर को हमें लगाने के लिए अभी मैं टेम्परेली इसको टिका दूंगा यहाँ पर, बाद में जब मैं इसका Electric Cycle बनाऊंगा तो उससे यहाँ पर इसका परमानेंट जुगाड़ करके आपको दिखाऊंगा। तो फाइनली गाइज अब यहाँ पर क्या करेंगे, हमारा बड़ा वाला जो गियर है उसको इस टाइप से लगा देंगे यहाँ पर। और यहाँ पर मैं लगाऊंगा इसके अंदर ग्रीस। इससे क्या होगा भाइयों कि हमारी जो हमारी जो मोटर है ये काफ़ी स्मूथली चलेगी और आवाज़ नहीं करेगी। और यहाँ पर अगर ये स्मूथली चली तो हमारा जो है टॉर्क वो ज़्यादा मिलेगा हमें। तो फाइनली गाइज अब यहाँ पर ऊपर वाला जो पार्ट है इसको मैं लगा दूंगा इस टाइप से। और यहाँ पर जितने भी नट बोल्ट थे उन सभी को वापस से हमें टाइट करना होगा। तो भाई हमारी मोटर बनके तैयार हो चुकी है और आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है हमारी मोटर को मैंने इसके अंदर एक क्लिप के द्वारा बांध दिया है। यहाँ पर जो मोटर है बाहर की साइड में निकलने वाली नहीं है और ये काफी मजबूती से लग चुकी है। अब भाई यहाँ पर इसका हम टॉर्क चेक करेंगे कि ये साइकिल को उठा पाएगी या फिर नहीं उठा पाएगी। इसके लिए यहाँ पर मैंने एक धागा बांधा है और नीचे की साइड में आप देख सकते हो मैंने सिकंजे को बांध दिया है। और ये जो सिकंजा है पूरा लोहे का है, बहुत ज्यादा वजन है इसके अंदर। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो कितना भारी और कितना बड़ी साइज का यहाँ पर मैंने इसको बांध दिया है। और अभी जो मैं इसको चलाने वाला हूँ ना, यहाँ पर एक बारह वोल्ट की बैटरी से चलाने वाला हूँ। इसको अंदर हम चौबीस वोल्ट देंगे जब Electric Cycle बनाएंगे। तो अभी जो है हमारा यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरा सेटअप मैंने सेट कर दिया है। और यहाँ पर मैं इसको हिसाब से पकड़ के इसको चालू करूंगा और यहाँ पर इसका हम देखेंगे ये इसको उठा पाती है या फिर नहीं उठा पाती है। यहाँ पर मैंने एक स्पीड कंट्रोल लगाया था कि यहाँ पर जो हमारी मोटर स्पीड से नहीं चले और यहाँ पर इस धागे को तोड़ ना दे, इसलिए यहाँ पर एक स्पीड कंट्रोल लगा दिया है। और यहाँ पर इसका मैंने कनेक्शन कर दिया पूरे। ये देख सकते हो इसकी वायरिंग है। अब इस बैटरी के अंदर मैं यहाँ पर इसका कनेक्शन कर दूंगा और फाइनली गाइस अब यहाँ पर इसको हम चालू करेंगे। तो फाइनली गाइस यहाँ पर इसको मुझे काफी ताकत से पकड़ना पड़ेगा, वरना ये जो है ना सिकंजा काफी वेट है इसके अंदर। वन टू थ्री स्टार्ट। ओह ये तो काफी आराम से उठा रही है यार। वाह यार, मतलब मैंने सोचा नहीं कि इतना आराम से उठा देगी। एक बार और दिखाता हूँ आपको। अभी मैंने जो है ना इसका स्पीड पूरा नहीं किया था, क्योंकि अगर मैं पूरा कर दूंगा तो ये काफ़ी जल्दी से उठा देगा और मेरे हाथ में लग भी सकती है, इसलिए मैं धीरे धीरे उठाऊंगा इसको। आप देखिए मेरे हाथ को यहाँ पर मैं पूरा इसको नहीं उठाऊंगा।
ये स्पीड मैंने कम रख रखी है और आप देख सकते हो अभी जो इसके अंदर है ना लगभग मान लीजिए आप चार वोल्ट के आसपास जा रहा होगा, चार से पाँच वोल्ट। और देख सकते हो कम स्पीड के अंदर भी ये कितनी आराम से इसको उठा रही है। अब इसको मैंने बंद किया है, वापस चली गई है। अभी यहाँ पर इसको स्पीड से चालू करेंगे। ओ भाई साहब <laughs> डर लग रहा है यार, यार स्पीड के अंदर तो काफ़ी तेज स्पीड से उठा रही है। एक बार वो स्पीड से करेंगे। ओह यार मेरे को डर लग रहा है कि इतनी ज़्यादा स्पीड से है ना यहाँ पर लग गई मेरे हाथ में तो चोट लग सकती है। और अगर यहाँ पर कम स्पीड में करें हम, अब भाई यहाँ पर क्या है कि देखो मैं स्लोली स्लो इसको उठाऊंगा तो भी उठा रही है। देखो कम स्पीड में भी आराम से उठा रही है, वरना यहाँ पर क्या है कि बहुत सारी मोटर कम स्पीड में नहीं उठाती है। अब यहाँ पर आप देखिए इसकी स्पीड आपको पता लगे, क्योंकि यहाँ पर मैंने पूरी स्पीड नहीं दी थी, क्योंकि अगर ज़्यादा स्पीड दे देंगे तो ये काफ़ी जल्दी से हमारे लोड को उठा रही है और हमारे हाथ में लग भी सकती है, इसलिए मैं यहाँ पर धीरे धीरे इसको चालू कर रहा था। अब यहाँ पर इसकी पूरी स्पीड में करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। ये इसकी जो है ना मिनिमम स्पीड है, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी स्पीड बढ़ाएंगे, ये देखो भाई ये है इसकी मैक्सिमम स्पीड, काफ़ी तेज़ चल रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो अभी इसको हम कम भी कर सकते हैं। तो फाइनली गाइज ये जो है हमारे पूरी कंप्लीट हो चुकी है और इससे नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर हम इसको एक साइकिल के अंदर कनेक्ट करके देखेंगे कि ये जो हमारा लोड ले पाती है या फिर नहीं ले पाती है। इसके अंदर हम जो है अभी 12 वोल्ट दे रहे हैं और आप सभी को पता है 12 वोल्ट के अंदर आप कम स्पीड के अंदर भी इस लोड को उठा लिया है। और यहाँ पर जो मुझे पता है कि इसके अंदर हम दो इस टाइप के सिकंजे को भी लगा देंगे तो ये आराम से उठा लेगी, क्योंकि भाई यहाँ पर जो है ना इसके अंदर जो मोटर सेवन डीसी मोटर है काफी ज्यादा पावरफुल होती है। दूसरी बात इसके अंदर गियर लग चुका है, जो टॉर्क है बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। तो भाई आपको ये वाला जुगाड़ कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा हो तो भी कमेंट कर देना और अगर इसमें कुछ कमी रह रही हो तो भी कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि मैं इसको नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर एक साइकिल के अंदर लगाऊंगा तो उसके अंदर जो आपकी कमेंट रहेगी ना उसको मैं पढ़ के इसके अंदर इंप्रूव कर दूंगा, इसको थोड़ा अच्छा बना देंगे, ठीक है। अगर आपके माइंड में कुछ आ रहा है कि यार विशाल भाई इसके अंदर साथ में ऐसा भी करो जिससे और ज्यादा लोड बढ़ सकता है या फिर और अच्छी हमारे इसके अंदर स्पीड मिल सकती है, कुछ भी हो सकता है, आपके दिमाग में जो भी आ रहा है मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। भाई आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगेगी, जिसके अंदर मैंने आरओ पंप का प्यूरिफायर का जो पंप होता है उसके अंदर से मोटर निकाली और उससे हमने Electric Cycle बनाई थी। तो फाइनली गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना और चैनल पर हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे हम Electric Cycle बनाएंगे ना तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसके लिए आपको नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करना होगा, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय बडीज।